नमस्कार श्रद्धालुओं, स्वागत है आपका हमारे चैनल में। मैं साध्वी करुणा आज इस वीडियो में आपको बताने वाली हूँ कहाँ मिलेंगे आपको सच्चे गुरु, इसके बारे में। श्रद्धालुओं, वीडियो शुरू करने से पहले मेरा आप सभी से निवेदन है कि आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और साथ ही वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर करें। तो श्रद्धालुओं आइए वीडियो शुरू करते हैं और जानते हैं कहाँ मिलेंगे आपको सच्चे गुरु, इसके बारे में। जब भी किसी साधना या पूजा की बात की जाती है तब लोगों के मन में एक प्रश्न उठता है कि गुरु कहाँ मिलेंगे। कई लोग देवी देवता की सवारी प्राप्त करना चाहते हैं लेकिन उन्हें गुरु के बारे में पता नहीं होता। वे समझ नहीं पाते कि कैसे वे गुरु को ढूंढें या कैसे सच्चे गुरु को प्राप्त करें, और उनके मन में प्रश्न उठता ही रहता है कि क्या बिना गुरु के देवता की सवारी आ सकती है। कई लोग पूछते हैं कि उन्हें गुरु नहीं मिल रहा है तो वे क्या करें। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि आपको गुरु कहाँ मिलेंगे इसके बारे में। कहा जाता है कि ना तो गुरु के बिना ज्ञान प्राप्त हो सकता है, ना ही गुरु के बिना मोक्ष प्राप्त हो सकता है। जब अधिकतर लोग पूजा पाठ में आगे बढ़ते हैं तो गुरु बनाना आवश्यक हो जाता है और कई बार आपकी पूजा से जब कोई देवी या देवता प्रसन्न होते हैं तो उनकी सवारी भी आपको प्राप्त होने लगती है और उनके आने के बाद में, उनकी सवारी प्राप्त होने के बाद में जब आप लोगों के संकट काटना शुरू कर देते हैं और आप पूजा देना शुरू कर देते हैं तो आपके जीवन में परेशानियां आना शुरू हो जाती हैं। उन लोगों की परेशानियां तो कम हो जाती हैं जिनको आप पूजा देते हैं या जिनके संकट दूर करते हैं, लेकिन वे परेशानियां आप पर आने लगती हैं। कई नकारात्मक शक्तियां आपकी तरफ आकर्षित होती हैं और ये परेशानियां बढ़ती चली जाती हैं। इसलिए क्योंकि आपका कोई गुरु नहीं होता, आपने कोई गुरु धारण नहीं किया होता, इसलिए गुरु का होना अति आवश्यक है। अब सवाल उठता है कि गुरु कहाँ मिलेंगे। गुरु को ढूंढने के लिए कई बार भटकना पड़ता है। कई बार लोग जल्दी से गुरु धारण कर लेते हैं और कई बार गुरु शिष्य जल्दी नहीं बना पाते, जिनके परिणाम बाद में हानिकारक होते हैं। कई बार ऐसा हो जाता है कि लोग गलत गुरु या शिष्य बना लेते हैं, इसलिए ऐसी चीज़ों में जल्दबाजी कभी भी नहीं करना चाहिए। जो भी लोग चौकी देते हैं या चौकी लगाते हैं, आप उन्हें अपना गुरु धारण कर सकते हैं।
जैसे कई लोग कई सालों से चौकी लगा रहे हैं तो आप उन्हें गुरु धारण कर सकते हैं, वे एक सच्चे गुरु होंगे। लेकिन कई बार ऐसा भी हो जाता है कि कई लोग सच्चे गुरु नहीं होते। इसके लिए पहले आप उन्हें देख परख लें, उनका अनुभव, उनकी शक्तियों को परख लें, उसके बाद ही आप उन्हें गुरु धारण करें। क्योंकि जब एक बार गुरु धारण कर लेते हैं तो उसे बदला नहीं जा सकता। जब आप किसी व्यक्ति को गुरु धारण करते हैं तो उस व्यक्ति के व्यवहार में आपको फ़र्क दिखता है। कई गुरु बहुत साधारण होते हैं, जिन्हें देखकर आपको लगेगा कि इनको तो कुछ भी नहीं पता, लेकिन ऐसा होता नहीं है। इसका बिल्कुल उल्टा होता है और उन्हें बहुत सी ऐसी चीज़ें पता होती हैं जिसके बारे में शिष्य ने कभी सोचा भी नहीं होता। कई बार जिस प्रकार शिष्य गुरु बनाने से पहले गुरु की परख करता है, वैसे ही गुरु भी शिष्य बनाने से पहले शिष्य की परख करते हैं और उन्हें जल्दी से अपना शिष्य नहीं बनाते। इसके लिए कई बार आपको अपने गुरु के प्रति पूर्ण समर्पण दिखाना होता है और इसके बाद अवश्य ही गुरु आपको guru diksha देते हैं और आपको वे शिष्य धारण करते हैं। जब आप एक बार गुरु धारण कर लें तो फिर उनके प्रति पूर्ण रूप से समर्पित हो जाएं। फिर आप उनकी बुराई ना करें। कई ऐसी चौकियां भी होती हैं जहां पर बहुत भीड़ होगी, जहां गुरु आपको बहुत कम समय दे पाएंगे, इसलिए हर बात का पहले से ही ध्यान रखें और इसके बाद ही आप उन्हें गुरु धारण करें। कई बार छोटे-छोटे गांव में कई ऐसे विद्वान लोग होते हैं जिनके बारे में कम लोग जानते हैं, तो ऐसे लोगों को आपको ढूंढना पड़ता है, उनको समय देना होता है। इसके बाद आप उन्हें गुरु धारण कर सकते हैं। लेकिन गांव में कम आबादी होने की वजह से लोगों को पता होता है कि भूत प्रेत अला बला की समस्याओं का समाधान कौन करता है, पूछा कौन देता है, जिससे आप आसानी से उस व्यक्ति तक पहुंच सकते हैं। इस प्रकार से आप एक सच्चे गुरु को ढूंढ सकते हैं और उन्हें धारण कर सकते हैं। सच्चे गुरु का मिलना मुश्किल नहीं है, लेकिन हम उसे मुश्किल बना देते हैं। एक शिष्य एक गुरु को परख नहीं पाता और समस्याएं उत्पन्न हो जाती हैं। तो मुझे आशा है कि यह जानकारी आपको पसंद आई होगी। अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल बटन को दबाएं, जिससे कि नए वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिल सके। जानकारी को अपने मित्रों के साथ शेयर करें और वीडियो को लाइक करें और वीडियो पर कमेंट करें। धन्यवाद।